1962 का war India के हिस्ट्री का सबसे बड़ा काला दिन, बट वहीं दूसरी तरफ China के लिए ये एक बहुत ही ग्लोरीफाइड विक्ट्री रही। 21 नवंबर 1962 में China ने इस war को कॉल ऑफ किया, पर जो war वो जीत रहा था, क्यों उस war को छोड़कर वो पीस की तरफ बढ़ा? क्या उसके कारण रहे? क्या India की तरफ से इस war को शुरुआत होने के रीजंस रहे? और China ने क्यों बैक ऑफ कर दिया इस war जब वो जीत रहा था? आज हम GyanKosh की वीडियो में इन सब के बारे में जानेंगे। Welcome to GyanKosh. 1962 war का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा था कि India और China के बीच में बढ़ता हुआ टेंशन, और वो 1962 से पहले ही उसकी शुरुआत हो चुकी थी। जिस तरह ये 1962 का war India के लिए और प्रधानमंत्री नेहरू जी के लिए एक ह्यूमिलिएटिंग डिफीट रही, उसी तरफ China के लिए ये बहुत बड़ा अवसर था कि वो वेस्ट को दिखा पाए कि वो किसके कैपेबल है। उसके साथ एग्रेशन करना मतलब war का क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, ये China ने दिखा दिया था। China का 1962 का war दो फ्रंट्स पे खेला गया, जहां पर China ने इस इंपॉर्टेंट रीजन जिसे अक्साई चीन कहा जाता है, जो कि पहले जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा हुआ करता था, और उसी के साथ साथ मैकमोहन लाइन जो कि अरुणाचल प्रदेश के साइड में, उस दो फ्रंट पे China ने अटैक कर दिया था। ऐसा इतना स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पे अटैक करने के बाद, जहां पर विनिंग पोजीशन होने के बाद China क्यों बैकआउट करता है? तो आइए पहले देखते हैं कि China के 1962 war के रीजंस क्या थे। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन था नेहरू का फॉरवर्ड पॉलिसी, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट कहने जाने वाला दलाई लामा का India ने दिया हुआ असाइलम। अगर हम इनको डिटेल में जानते हैं तो तीन मेजर रीजन हमें समझ में आते हैं कि India में 1962 के war के लिए क्या रीजंस रहे। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट रीजन था डिप्लोमेटिक फेल्योर। जब 1950 के दौरान China अपने कुछ हिस्सों में, अपने मैप्स में India की अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चीन को अपने मैप्स में रिफ्लेक्ट कर रहा था, उसी दौरान इन सारे क्लेम्स को China के India ने इग्नोर कर दिया। लेकिन 1954 में China ने उसके ऑफिशियल मैप में इन सारे हिस्सों को अपना हिस्सा बताया और उसी समय फॉरवर्ड पॉलिसी की शुरुआत हुई, जहां पर नेहरू जी ने जाना कि इस फॉरवर्ड पॉलिसी के थ्रू मैं एग्रेशन दिखा सकता हूं और इन सारे क्लेम्स को हटा सकता हूं। लेकिन इन सारे क्लेम्स पर कोई भी ऑफिशियल या राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस नहीं हुई जहां पर बैठ के अपनी बात और सारी चीजों को एंड इश्यूज को रिजॉल्व किया जा सके। लेकिन जब हम बात करते हैं फेल्योर्स की, तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फेल्योर था स्ट्रैटेजिक फॉली, यानी कि फॉरवर्ड पॉलिसी का फेल्योर होना। बेसिकली फॉरवर्ड पॉलिसी अगर आपको समझनी है तो इस तरीके से समझ लीजिए कि ये वाला रीजन जहां पर कोई भी एरिया ऑफ बाउंड्री मार्क्ड नहीं है या कंसेंसस नहीं बने हैं। यहां पर मान लीजिए आप China है और यहां India है, इन दोनों के बीच में कोई भी कंसेंसस नहीं बना है कि ये बाउंड्री है। तब जाके India ने फॉरवर्ड पॉलिसी के दौरान इन सारी बॉर्डर एरियाज के अंदर जाकर अपनी मिलिट्री पोस्ट बनाई। अब मिलिट्री पोस्ट बनाई तो बनाई, लेकिन क्या इनको लॉजिस्टिकली, क्या इनको उतने इक्विपमेंट्स, क्या इनको उतनी सर्विसेज प्रोवाइड की कि क्या उन फॉरवर्ड पोस्ट पे अगर फाइटिंग होती है कि वो डिफेंड कर पाए। तो यहां पर फॉरवर्ड पॉलिसी फेल हो गई। जब हम देखते हैं कि अंडर एस्टिमेशन ऑफ China भी इंडियन गवर्नमेंट से हुआ, ऐसा इस वजह से हुआ कि जो Nehru and defence minister V K Krishna Menon थे, इनके पास जो भी इंफॉर्मेशन आ रही थी इन पोस्ट से, वो प्राइम मिनिस्टर नेहरू तक स्मूथली और जैसे के तैसे नहीं पहुंच रही थी। इसकी वजह से वी के कृष्ण मेनन को बहुत ही ज्यादा ब्लेम किया जाता है। जब हम आगे बढ़ते हैं कि तीसरा कारण जो इस वॉर की तरफ बढ़ाता है India को, वो है टैक्टिकल ब्लंडर इन तवांग। ये इस वजह से कि तवांग रीजन जो कि अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा था और आज भी है, जो बी एम कौल थे लेफ्टिनेंट गवर्नर, जिनका कमांडिंग फोर्थ कॉर्पस में था, उन्होंने अपने मिलिट्री कैपेबिलिटीज और इनकम्पिटेंसीज की वजह से ये पोस्ट में खतरा बढ़ा दिया, जहां पर कोई भी रिसोर्सेस ना होने के बावजूद और ईस्टर्न कमांड को उन्होंने निग्लेक्ट करते हुए अपने आप कुछ ऑपरेशंस किए। उसकी वजह से ना वहां लॉजिस्टिक पहुंच पाया, ना वहां आर्म्स एंड एम्यूनिशंस पहुंच पाए, और हार्श वेदर में वहां के जो भी आर्मी पर्सनल्स थे वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल कर रहे थे टू फाइट। ये तीन इंपॉर्टेंट रीजंस थे फ्रॉम India कि वॉर में हम क्यों हारे। अगला सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा ये रहा कि इस पूरे वॉर के एनालिसिस के लिए Henderson Brooks and Bhagat report आई थी। इसमें इन्होंने डिटेल में एनालिसिस किया है कि वी के कृष्ण मेनन, बी एम कौल और बाकी लोग जो कि स्टेक होल्डर्स रहे, ये किस तरीके से ब्लेम करते हैं और इनकी पॉलिसीज कहां-कहां फेल होती है। ये पूरा डिटेल्ड रिपोर्ट इस तरीके से हमें पब्लिश करते हुए मिलता है कि कैसे वी के कृष्ण मेनन की गलतियां रही, कैसे बी एम कौल एक इनकम्पिटेंसी की तरफ बढ़ने लगे और इसी सारे कारणों की वजह से 1962 वॉर को हमने ठीक से भापा नहीं और हम उसे अच्छे से टैकल नहीं कर पाए। जब हम देखते हैं कि क्रिएशन ऑफ फोर्थ कॉर्पस की वजह से जहां पर एडिक्वेट लॉजिस्टिक्स की कमी रही, जहां पर सपोर्ट सिस्टम की कमी रही, और ये फेल होना इंडियन आर्मी के लिए लॉजिस्टिकल रीजंस रहे, ना कि इंडियन आर्मी के करेज की कमी थी। हम जानते हैं कि इंपॉर्टेंट ट्रिगरिंग पॉइंट क्या रहा 1962 वॉर का, ये था दलाई लामा को रिफ्यूज देना। इंडियन गवर्नमेंट ने दलाई लामा को welcome किया, ना बल्कि welcome किया बट उनको एक सेफ हाउस दिया, जहां पर वो रामपुर आसाम में अपना रिफ्यूज से एंट्री करते हुए India में एंट्री करते हैं। वहीं पर अगर हम देखें कि अगली रीजंस में जहां पर हमने India के रीजंस को समझा कि क्यों war हुआ और क्यों हम फेल हुए, लेकिन हमें यह भी जानना होगा कि China के पास ऐसे क्या कारण थे कि उसे 1962 war में जाने के लिए मजबूर किया। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन था जब माओ जेडोंग अपनी नई पॉलिसीज को इंप्लीमेंट कर रहे थे, जिसे फॉरवर्ड लीप पॉलिसी कहा जाता है। अब फॉरवर्ड लीप पॉलिसी है क्या? सबसे इंपॉर्टेंट जहां पर वो दो सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं, वो कहते हैं कि सारे कलेक्टिवली एग्रीकल्चर करेंगे और रूरल एरियाज में इंडस्ट्रियलाइजेशन को बहुत ज्यादा पुश करेंगे। ये दोनों कारण की वजह से उनकी जो डोमेस्टिक पॉपुलेशन थी, उनकी जो पूरी सिटीजन थी China की, वो माओ जेडोंग से काफी ज्यादा नाराज थी। अब उनका सेंटिमेंट और इमेज अगर सुधारनी हो तो किसी भी लीडर को war एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है और उसी कारण उनको 1962 का war बहुत फेवरेबल ऑप्शन लगा। जब war ड्यूरेशन हो रहा था तब लद्दाख के नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर के एजेंसीज में China जब स्ट्रेच आउट कर रहा था, China ने सोचा कि मैं फास्ट मूव करके इस एरिया पे कैप्चर करूंगा, लेकिन China की स्पीड और China की एफिशिएंसी इतनी ज्यादा रही कि उन्होंने इस टारगेटेड एरिया से ज्यादा एरिया में अपने फोर्सेस को फैला दिया। इसके कारण उनकी जो कुछ भी सप्लाई थी वो यहां तक पहुंच नहीं पा रही थी। इसका मतलब ये था कि उनकी लॉजिस्टिक चेन ब्रेक हो चुकी थी। अब थोड़े ही दिनों में विंटर हिट करने वाला था नॉर्थ ईस्ट रीजन में, और ये विंटर में उनके फोर्सेस जहां पर वो टेरेन में, और ये टेरेन जहां पर उनके फोर्सेस ट्रेंड नहीं थे कि विंटर में कैसी फाइट की जाए। अब जब देखते हैं कि भाई विंटर में तो हमें कोई फाइट करने का एक्सपीरियंस ही नहीं है, तो हम कैसे स्ट्रेच करेंगे, कैसे हमारी आर्मी का मोटिवेशन बनाए रखेंगे, तो इस वजह से उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम अभी war पे आगे नहीं बढ़ते हैं। उसके बाद China ने ceasefire किया 21 नवंबर 1962 में। अब उसके बाद उनके सबसे इंपॉर्टेंट विंटर और हिमालय का टेरेन उनका दुश्मन बना। जब वो अपने war पे जा रहे थे तब तो उन्हें लगा कि हम इन सबको हथिया लेंगे, लेकिन जब ठंड आई, जब उन्होंने हिमालयन टेरेन देखा, तब उन्हें लगा कि हमारे मुकाबले इंडियन आर्मी का स्किल सेट, करेज और बाकी सारे इश्यूज में वो हमसे आगे बढ़ चुके हैं। तब इनको लगा कि हम war पे आगे नहीं बढ़ सकते। जब हम बात करते हैं India के रेजिस्टेंस की, India की आर्मी ने बहुत ही ज्यादा करेज दिखाया, जहां पर वो अपने पूरे ताकत से फाइट कर रहे थे, जहां पर आपको फूड की कमी है, खाना पीना नहीं मिल रहा है, असले नहीं मिल रहे, आर्मरी नहीं मिल रही है, उस सारे एडवर्स सिचुएशंस में भी इंडियन आर्मी डटी रही। और ये इंडियन आर्मी का करेज देखते हुए China को ऐसा लगा कि मैं पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, जहां पर मैं war जीतते हुए दिखा रहा हूं दुनिया को, उसी जगह से मैं वापस निकल जाऊं।
बजाय कि मैं इस वॉर को कंटिन्यू करके हार जाऊं और फिर वापस निकल जाऊं। और यही सबसे इंपॉर्टेंट कारण रहे कि China क्यों बैकआउट कर गया। जब हम देखते हैं कि इंटरनेशनल सपोर्ट की बात जब करते हैं, 1962 के वॉर के दौरान यूएसए के प्रेसिडेंट की किताब जो जॉन एफ कैनेडी के बारे में लिखी गई, तो वहां पर वो कहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट से ये निगोशिएशन स्टार्ट हो गए थे कि हमें कुछ ना कुछ सपोर्ट चाहिए। तब जॉन एफ कैनेडी ने अपने बुट्स ऑन द ग्राउंड, यानी कि अपने यूएस के सोल्जर्स इंडियन सॉइल पे लाकर साथ मिलकर फाइट करने की बात की, लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उस ऑफर को ठुकरा दिया और उन्होंने कहा कि मुझे कार्गो असिस्टेंस चाहिए, यानी कि आप आर्मरी, असला, ये सब के असिस्टेंस दीजिए, हमारे सोल्जर्स फाइट कर लेंगे। तब जाकर China को ये रियलाइज हुआ कि सारी इंटरनेशनल कम्युनिटी मेरे अगेंस्ट हो जाएगी। अब आप थोड़ा सा पीछे जाकर अगर सुन सकते हैं तो अब मैंने बताया था लीप फॉरवर्ड पॉलिसी या फॉरवर्ड लीप पॉलिसी जो माओ जेडोंग की थी, वो तो फाइव ईयर पॉलिसी थी जहां पर वो सपना देख रहे थे China को प्रगतिशील और प्रगति की तरफ बढ़ाने का। लेकिन ये वॉर अगर वेस्ट लेड India के साथ आ जाता तो उनकी ये पॉलिसी फेल हो जाती और उनकी प्रगति दुर्दशा में बदल जाती। और यही सारे कारण थे कि वो इस वॉर को आगे नहीं बढ़ाना चाहते थे। जब हम ग्लोबल ओपिनियन की बात करते हैं तो ग्लोबल ओपिनियन में बहुत बार इस वॉर को दो तरीके से देखा गया। एक हिस्सा ऐसा था कि वो कहने लगा कि ये war China के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था to show the West domination, और दूसरा India की जो फेलियर्स रही उसको हाईलाइट करने के लिए था। अब जब देखते हैं कि ये वॉर जो हुआ 1962 का, आज तक इस वॉर के रिपरकशंस, इस वॉर की वजह से India और China के बीच में जो रिलेशंस खटास भरकर आते हैं वो आज तक हम देख पा रहे हैं। अब इसे अगर हम समझते कि ये वॉर ना सिर्फ India और China के लिए है, लेकिन जब हम 2023 में इसे देखते हैं तो ये एक जियोपॉलिटिकल इवेंट होता है, यानी कि जब centre of gravity of geopolitics Europe से, वेस्ट से, यूएस से शिफ्ट होकर एशिया की तरफ आ रहा है, तब India और China के बीच की ये खटास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है समझने के लिए। I hope आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी हो। कोई भी आपके सजेशंस होंगे तो कमेंट सेक्शन में आकर बताइए। धन्यवाद।